Hello student, welcome to college book. तो इस वीडियो में हम बात करेंगे 50% syllabus का जो पैटर्न है वो काफ़ी बच्चों को अभी तक समझ नहीं आ रहा है, तो मुझे कमेंट करके पूछते रहते हैं कि मैम 50% syllabus है उसमें हमें फिजिक्स में और बॉटनी में थोड़ा कन्फ्यूजन है, तो फिजिक्स और बॉटनी के जो questions हैं वो कैसे attempt करना है 50% syllabus के according, तो हाँ उसी के बारे में यहाँ पर डिस्कस करेंगे। बारी बारी से देखेंगे कि हाँ फिजिक्स और केमिस्ट्री में आप किस तरह के questions जो हैं वो attempt करते हैं, और साथ में हम फिर आर्ट्स के सब्जेक्ट्स की भी हम डिस्कस करेंगे जो क्लियर हो जाएगा। तो देखो सबसे पहले हम बात करते हैं जो 50% आपका syllabus हुआ है, 50% syllabus नहीं, आपका जो नंबरिंग का है वो 50% है। जैसे कि अगर हम बात करें बॉटनी की, बॉटनी में आपके देखो फर्स्ट paper होता है 33 नंबर का, सेकंड है 33 नंबर का, और अगर थर्ड paper है ये भी है 34 नंबर का। टोटल मार्क्स हैं आपके 100 नंबर के, जब आपका कंप्लीट 100% जो syllabus था उस टाइम। तो तीनों paper हमारे पास 100 नंबर के होते थे, 50 नंबर का आपका प्रैक्टिकल का होता था, 150 का टोटल आपका जो आ, paper नंबरिंग है वो 150 का है विद प्रैक्टिकल के, तो वैसे है 100 नंबर। अब 100 नंबर में से हमें देखो passing मार्क्स के लिए पहले नंबर चाहिए होते थे 36 नंबर, तीनों paper को मिला के आपको 36 नंबर लाने पड़ते थे पास होने के लिए। अब जो syllabus है वो 50% हो गया, syllabus तो आपका 100% है, लेकिन जो मार्किंग है वो मार्किंग 50% हो गया। मीन्स अब आपको तीनों paper को मिला के 18 नंबर लेके आने passing मार्क्स के लिए, यानी कि फर्स्ट सेकंड और थर्ड तीनों paper का नंबर ऐड करने के बाद अगर 50% के according आपके 18 नंबर आ रहे हैं तो आप क्या हो जाओगे, पास हो जाओगे। यानी कि 36 का नंबर का 50% हो गया। 36 नंबर जहां passing मार्क्स में लाने पड़ते थे, अब वहीं आपको 18 नंबर लेके आने पड़ेंगे तीनों paper को, फर्स्ट सेकंड और थर्ड को ऐड करके, तो आप हो जाओगे यहाँ पर पास। ठीक है, that means जब आपको, अ, 36 नंबर लाने थे तो देखो फर्स्ट paper में आपको 12 नंबर चाहिए थे पास होने के लिए, सेकंड paper में भी 12 नंबर और थर्ड paper में भी 12 नंबर, 12 12 12 ऐड करके आपको 36 नंबर से पास होना था। अब यही नंबर हो गए हैं, फर्स्ट paper में आपको 6 नंबर से पास होना है, सेकंड में 6 और थर्ड में 6, टोटल हो गए 18 नंबर। तो 50% जो है नंबर हुए हैं, आपका जो syllabus है एज इट इज वही सेम आएगा। आ, जैसे कि 10 question अगर आते थे तो 10 question ही आएंगे। यूनिट की जो बाध्यता थी वो क्या हो गई है, ख़त्म। आप कोई भी, आ, कोई भी question कर, कर सकते हो 50% नंबर के, कोई भी 3 question. जैसे अब अगर हम सबसे पहले बात करें, आप जैसे बॉटनी है, आ, बॉटनी में क्या होता है कि आपके फर्स्ट question जो है ऑप्शंस आते हैं। जैसे कि हम देखें, आ, फर्स्ट question में आपका जो पहला पार्ट्स में डिवाइड होता है, तो बॉटनी और जूलॉजी के अंदर ये पार्टिंग में आता है। तो पार्ट फर्स्ट में आपके क्या होता है कि, आ, लगभग आपके question आते हैं 9 question एक एक नंबर के, 9 question होते हैं। ये 9 question जो होते हैं एक एक नंबर के आपके पूछे जाते हैं। बोल, आ, जूलॉजी के paper में नौ क्वेश्चंस और एक एक नंबर, यानी कि फ़र्स्ट question को नाइन नंबर होंगे। और फ़र्स्ट question अपने पहले जो था कंपलसरी था attempt करना कि फ़र्स्ट question आपको करना ही पड़ेगा, लेकिन इस बार ऐसा नहीं है, आप फ़र्स्ट question करो या नहीं करो, या आप पे डिपेंड करता है कि आप फ़र्स्ट करना चाह रहे हो या नहीं। इनकेस आपने फ़र्स्ट question attempt किया, फ़र्स्ट question के सारे के सारे पार्ट्स आपने attempt कर दिए, जैसे कि नौ एक एक नंबर के हैं, आपने नौ के नौ attempt किए हैं तो आपको नौ नंबर यहीं आ गए। नौ नंबर यहाँ आपको मिल रहे हैं, मीन्स आप सिर्फ़ फ़र्स्ट question attempt करके भी पास हो सकते हो। अब जैसे कि अगर हम बात करें 50% का, अब जैसे मानो फ़र्स्ट paper में 33 है, 33 का 50% हम निकालें तो लगभग 16 से 17 नंबर का। अब 16 से 17 नंबर लेके आने हैं हमें परसेंटेज, यानी कि 100% के according आपको 16 से 17, जहाँ 33 का attempt करना होता था जब 100% था, तो अब 50% मार्क्स का attempt करना मीन्स 16 से 17 मार्क्स का आपको पूरा paper, 16-17 मीन्स आपने पूरा paper attempt किया। अब 16-17 में से फ़र्स्ट में ही हमें 9 नंबर मिल गए। आ, हमने जैसे पार्ट फ़र्स्ट का फ़र्स्ट question attempt किया जूलॉजी का या बोटनी का भी इसी टाइप से है, तो वहाँ जूलॉजी में हमें नंबर मिल गए 9। अब फ़र्स्ट question attempt करने से नंबर हो गए 9। अब 9 में से हमें बचे हुए नंबर यानी कि 6 से 7 नंबर और लाने हैं, तो 6 से 7 नंबर आप दूसरा question attempt करके ला सकते हो। काफ़ी बच्चे पूछते हैं कि जैसे कि फ़र्स्ट question में हमने नौ क्वेश्चंस आते हैं, नौ पार्ट्स, नौ के नौ क्वेश्चंस हमें नहीं आ रहे हैं, हमें जैसे मानो पाँच वाले ही आ रहे हैं, सिर्फ पाँच, नौ में से आपको सिर्फ हाफ़ question आ रहे हैं उसके पार्ट फ़र्स्ट के, question फ़र्स्ट के। तो अगर आप फाइव attempt करके आते हो तो फाइव के according आपको नंबर मिल जाएंगे, मीन्स आपको फाइव नंबर मिल जाएंगे, फाइव इंटू फाइव। अगर आप उसके सिर्फ चार ही पार्ट करके आ रहे हो, पार्ट फ़र्स्ट के सिर्फ चार ही करके आ रहे हो question, तो ए बी सी में जैसे A B C D E आपने चार ही किए तो आपको चार नंबर मिल जाएंगे। अगर आपने पाँच किए हैं तो पाँच नंबर, सिक्स और छः किए हैं तो छः, और अगर नौ के नौ attempt कर रहे हो तो नौ नंबर आपको फ़र्स्ट question से मिल जाएंगे। बाकी सोलह सत्रह आप पूरे के पूरे सोलह सत्रह से करने हैं तो बचे हुए जो नौ के बाद जो बच गए नंबर्स वो आप दूसरा question attempt करके भी कर सकते हो। दूसरा बॉटनी में क्या होता है कि आपके दिए जाते हैं जो कि जो सेकंड पार्ट होता है, सेकंड पार्ट में question होता है कि भाग सेकंड के प्रत्येक खंड में से कम से कम एक प्रश्न का चयन करते हुए कुल चार प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो पार्ट फ़र्स्ट, पार्ट सेकंड के बाद आता है ए, बी, सी, तीन पार्टों में दिए जाते हैं। तीनों में तीन तीन क्वेश्चंस होते हैं और उन तीन तीन में से नौ question हो गए। नौ क्वेश्चंस में थे आपको फोर क्वेश्चंस और attempt करने होते हैं। तो आप अगर अभी आप चाहो तो एक ही पार्ट, जैसे मानो पार्ट सेकंड का ए है तो ए के तीनों के तीनों भी attempt कर सकते हो। तीन के तीन वहां attempt किए, अगर आपके टोटल नंबर बन रहे हैं सोलह से सत्रह तीनों से तो वो तीन भी attempt कर सकते हो, और उनसे नहीं बन रहे तो आप उसके अलावा दूसरा question भी attempt कर सकते हो। सेम यही प्रोसेस फिजिक्स का है। फिजिक्स में क्या पूछा जाता है आ, कि फिजिक्स में भी फ़र्स्ट question ऑप्शन वाले होते हैं। फर्स्ट में आपके पार्ट्स में आता है ए बी सी डी, पांच पार्ट्स में आता है फिजिक्स का।
अब जैसे फिजिक्स का paper है मेरे पास, इसमें लिखा है आ, कि सभी प्रश्न करने हैं, संख्या एक से दस अंक हैं तथा प्रत्येक पांच भाग के उत्तर आधे प्रश्न से ज़्यादा नहीं देने। अब जैसे कि फर्स्ट question है, सभी पांच पार्ट है। देखो फर्स्ट question के पांच हैं आपके पास, फर्स्ट question में पांच हैं तो आपको देखो फर्स्ट question अगर आप attempt करते हो तो आपको पांच के पांच दो दो नंबर के, अगर आपने पांच के पांच attempt किए तो आपको दस नंबर मिलेंगे। सेम वही फिजिक्स में जैसे कि question फर्स्ट में आते हैं फाइव पार्ट में, first, second, third, fourth and fifth. अब हर question जो है दो दो नंबर का होता है, दो दो नंबर मीन्स आपने टेन नंबर्स का फर्स्ट से ही attempt कर रहे हो, टेन फर्स्ट से attempt किया, बाकी छः या सात नंबर बच के वो आप दूसरे question से attempt कर सकते हो। अब फर्स्ट attempt करने का मीन्स होता है कि पांचों यूनिट, ये हर यूनिट का एक एक question आता है यहाँ पर, और दस नंबर यहाँ से मिल गए। और काफ़ी बच्चे पूछ रहे थे कि इनमें से जैसे मानो फर्स्ट सेकंड है, हमें थर्ड फोर्थ नहीं आ रहा, तो अगर आप सिर्फ फर्स्ट और सेकंड भी attempt करते हो तो दो दो चार नंबर मिल जाएंगे आपको। अगर स्टार्टिंग के थ्री attempt करते हो तो आपको यहाँ पर सिक्स नंबर मिल जाएंगे। तो ज़रूरी नहीं है आप सारे attempt करके आओ, जितने attempt करोगे उसके according आपको नंबर मिल जाएंगे। पर ये चीज़ ध्यान रखना कि जैसे यहाँ आपने दो ही attempt किए, फोर नंबर आपके यहाँ से बने, तो पूरा question काउंट नहीं होगा, सिर्फ आपको यहाँ फोर नंबर ही मिलेंगे। उसके अलावा बाद में जो बच गए नंबर हैं वो बारह से तेरह नंबर है, वो आपको दूसरी यूनिट attempt करके करना पड़ेगा। और बात यहाँ पर ये आती है कि जैसे कि फिजिक्स में रहता है प्रोसेस कि फिजिक्स में question सेकंड है, question सेकंड ए फिर बी, और यहाँ बी के अथवा में हमें दूसरा पार्ट मिलता है। पहले क्या था कि ए करना कंपलसरी होता है, फिर उसके बाद बी, और बी के अथवा में हमें दूसरा पार्ट मिलता है ए करने के बाद, इन दोनों में से ऑप्शन मिलता है। लेकिन अब जो 50% syllabus है उसमें आप तीनों में से कोई भी कर सकते हो, ज़रूरी नहीं है कि आपको ए करना कंपलसरी है, ए करना कंपलसरी नहीं है। यहाँ सेकंड question में हमें तीन पार्ट मिले हैं तो तीनों में से आप कोई भी दो पार्ट कर सकते हो, ठीक है। आ, और अगर किसी की और क्वेरी हो, कुछ पूछना हो तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हो, मैं आपके लिए वीडियो बना दूंगी उस टॉपिक पे। और वीडियो पसंद आए तो वीडियो लाइक कर दीजिए। अभी तक भी अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन जरूर प्रेस करना ताकि जैसे ही वीडियो अपलोड किया जाएगा आपको नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। क्योंकि काफ़ी बच्चे वीडियो अपलोड किया होता है फिर भी वो पूछते रहते हैं कि मैम इस पे टॉपिक पे वीडियो बनाओ, जबकि वीडियो पहले से प्रोवाइड होता है। इसका मतलब आप नोटिफिकेशन को ऑन नहीं करते और आपको फिर नोटिफिकेशन नहीं मिलता है। तो बेल आइकन जरूर प्रेस कीजिए। और आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.